एक ज्यान की बात बता रहा हूं ध्यान रखिएगा जिन भी लोगों के साथ प्रेपर में ये वाली प्रॉब्लम होती है कौन से वाली होमवग आप जो भी देते हो बहुत जबर्दस तरीके से कर रहे हैं और एक और मुझे चीज़ बताइए कितने लोगों ने अब वो लोग बताइए प्लीज इस डैट असाइमेंट इस डन और नाट डन ठीक है डन है असाइमेंट की बात कर रहा हूं आपके अप पर अप्लोड हो चुका है हाँ सर देखेंगे फिर आज जिलोगों ने नहीं सॉल किया है उनसे मेरी रिक्वेस्ट है प्लीज आप उसको सॉल कर है यह हमेशा जो भी सवाल आप घर पर प्रेक्टिस करें एक ज्यान की बात बता रहा हूं ध्यान रखिएगा जिन भी लोगों के साथ प्रेपर में यह वाली प्रॉब्लम होती है कौन से वाली है हां बहुत सारी लोग बोल रहीं किया अरे यार ऐसा मत करो ऐसा मत करो क्यों उसका वीडियो सॉलिशन भी अपलोड कर दिया जाएगा उसका वीडियो सॉलिशन भी अपलोड कर दिया जाएगा ना हां मिल जाएगा आपको कल अपलोड हुआ था वो कल वाली डेट पर जाके देखना वहाँ पे आपको प्रेक्टिस असाइमेंट नाम से मिल जाएगा द या फिर मैं math, physics कर पाया, chemistry आदी रहेगी, इस type की दिक्कत को अगर आप दूर करना चाते हैं, तो क्या करेंगे, जो भी आप घर पे प्रेक्टिस करें, घर पे, maximum प्रेक्टिसर हम घर पे ही करते हैं, lectures देखने के बाद में, तो आप जो भी प्रेक्टिसर घर पे करें, वो time bound condition में होनी चाहिए, सर क्या मतलब है time bound condition में, time bound condition मतलब मान लोगे आपने 30 सवाल सौल करने हैं, आज maths के, तो 30 into 3 on an average कितना हो गया, 90 minute, 90 minute बोले तो सर डेड़ घंटा, देर घंटे में आपको वो सवाल सौल करने हैं, यस, हाँ ऐसा होगा जब आप वो 30 सवाल सौल करने जाएं तो हो सकता है, 39 में से आप 15 ही कर पाओ, 1.5 गंटे में, कोई बात नहीं, सर पेपर में भी तो ऐसा ही होता है, हाँ, clock parallel में चलती रहनी चाहिए, क्योंकि सर जब घड़ी स्टार्ट हो जाती है, तो anxiety बढ़ जाती है, हमें वो घड़ी ये बताती है कि भाया तुम पीछे चल रहे हो, और ये काम पेपर में होता है, तो वही माहल आप घर पे बनाएं, जितनी भी प्रेक्टिस आपको करनी है, chemistry हो, physics हो, maths हो, time bound practice करेंगे, कैसी practice करेंगे, time bound practice, हमेशा हाँ, घड़ी को देख देख कर कि भाया, मैंने इतने बज़े start किया था, इतने बज़े खतम और जब आप वो सवाल solve कर रहे हो, तो बिल्कुल उसी nature में solve कीजिएगा, जैसा paper में करते हैं, और paper में sir कैसे करते हैं, असान सवाल पहले, वो वाला सवाल आपको 30 में से maximum करके निकलने हैं, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, सारे करके निकलने हैं, वो तो होगा भी नहीं, सम में habit ये होगी कि अच्छा time में करना एक तो, और असान कौन सा है, वो चांटना तुम्हें आ जाएगा, कि भीया पहले सवाल number 7 करूँगा, फिर 11, फिर 15 करूँगा, फिर 16 करूँगा, फिर 21 करूँगा, ऐसे करके, क्योंकि ये मुझे असान असान लग रहे हैं, उसके 10% बहुत सारे लोगों के school खुल गए होंगे, या फिर सार हम सुबर सुबर offline, सुबर सुबर हम online schools भी attend करते हैं, हमारे school चलते रहते हैं, तो भीया आपको क्या करना है, आपको time वहाँ से extract करना है, ठीक है, sorry to say this, बट हाँ, आप school को थोड़ा ignore करके चले, ignore मतलब उनकी काम पर ज्यादा focus ना करें, क्योंकि वहाँ पर return work ज्यादा होता है, समझने पर थोड़ा कम ध्यान दिया जाता है, ठीक है, तो उसको मैं बोल रहा हूँ, ignore, यह नहीं बोल रहा हूँ कि attend मत करो, फिर वो school में पता चला, तुमारी attendance short हो गई, तो फिर दिक्कत हो रही है, ठीक है सबके अलग लग नहीं है, मैं school के साब से, but yes, you should ignore the school, जितना हो सके, ठीक है जी, yes, ठीक है, और वहाँ से time extract करके, आप यहाँ वाली पढ़ाई को दो, सब school में भी test चल रहे हैं, यहाँ test चल रहे हैं, यहाँ सले बस अलग चल रहा है, school में कुछ और चल रहा है, यह सब ची बढ़ अगभी school में test आए, तो वहाँ चले गए, यहाँ वाली classes छोड़ दी, यहाँ test आए, तो school में classes छोड़ दी, चलो school वाली classes छोड़ते हो, तो कोई दिक्कत नहीं है, बढ़ अगर आप यहाँ पर class miss करते हो, तो भाया backlog एकठा हो जाएगा, और the ultimate tag line या फिर the ultimate line is, जो school का syllabus है, वो तो यहाँ cover करवाए ही जा रहा है यार, तो एकी चीज़ को दो दो जिगर पटने का क्या logic है, सर कोई logic नहीं है, समझ में है, तो extract करो अपना time जितना हो सके, और school में तो वैसे ही बहुत सारी चुटियां आती है यार, हाँ, यह वाला holiday, वो वाला holiday, इसकी holiday, उस कोई परिशानी है, कोई परिशानी है, एक बार थमसब बेजो,